सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से।
बहाने बनाना छोड़ो, काम करो। आलस आता है तो जल्दी सोया करो। शरीर ठीक नहीं है तो एक्सरसाइज किया करो। टाइम नहीं है तो फालतू काम मत करो। नॉलेज नहीं है तो किताबें पढ़ो। पैसा नहीं है तो खर्च कम और कमाना सीखो। फन कुचलने का हुनर भी सीखिए। सांप के खौफ से जंगल नहीं छोड़ा करते। सभी के साथ एक समान व्यवहार करना चाहिए। दीपक गरीब के घर में जले या अमीर के घर में, हर जगह एक समान प्रकाश देता है।
Aaj Ka Panchang 6 नवंबर 2021, दिन शनिवार, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि शाम 7:44 तक रहेगी। इसके उपरांत तृतीय तिथि प्रारंभ हो जाएगी। अनुराधा नामक नक्षत्र रात्रि 11:38 तक रहेगी। इसके उपरांत ज्येष्ठा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह 9:24 से 10:46 तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह 11:48 से 12:32 तक रहेगा। आज चंद्रमा वृश्चिक राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य तुला राशि पर रहेंगी। आप सभी को भाई दूज की ढेर सारी शुभकामनाएं। भाई के तिलक के लिए शुभ मुहूर्त सुबह 8:10 से 9:22 तक रहेगा। दोपहर का शुभ मुहूर्त दोपहर 12:19 से शाम 7:27 तक रहेगा। लाभ और अमृत के चौघड़िया रहेंगे। मीन राशि 6 नवंबर 2021 दिन शनिवार। कोई नुकसान या दुर्घटना आपको घर के मुद्दों पर अधिक ध्यान देने के लिए मजबूर कर सकती है। आपको किसी यात्रा पर जाना पड़ेगा, जैसे किसी ट्रेनिंग के लिए या अपने प्रियजनों से मिलने के लिए जिन्हें आपकी जरूरत है। धन मिलने की भी संभावना है, इसका निवेश समझदारी से करें। आप अपने काम को बेहतरीन तरीके से करते हैं और यह आपका बेहतरीन गुण है। कई बार उत्साह की जगह निरसता ले लेती है, जिससे जीवन असहनीय हो जाता है। अगर आप अपने सपनों और महत्वाकांक्षाओं और आदर्शों को पूरा करने के लिए मेहनत नहीं करते तो आपके जीवन का कोई मतलब नहीं है। परिस्थिति में सकारात्मक बदलाव और उचित अवसर मिलेंगे। अपने हर काम को लगन से करने की ललक रहेगी। अच्छे नतीजे भी हासिल होंगे।
संतान संबंधित कोई शुभ समाचार मिलने से सुकून भी रहेगा। पुरानी समस्याएं सुलझ सकती है। विचारों में स्पष्टता बनी रहेगी। लक्ष्य तय करने में आसानी होगी। हर एक व्यक्ति के साथ के संबंधों का अवलोकन करें ताकि अपने आसपास केवल सकारात्मकता बनी रहे। जिस काम में आपको रुचि है ऐसे काम को करियर के रूप में अपनाना आसान होगा। जो लोग एक दूसरे से अलग होना चाहते हैं उन्हें अपने निर्णय ठीक से सोच विचार करना चाहिए। बीपी संबंधित तकलीफ भी बढ़ सकती है। सावधानियां ध्यान रखेंगे कि कुछ लापरवाही और टेलीपैथी के कारण महत्वपूर्ण काम करते हैं। पारिवारिक वातावरण में कहीं ना कहीं कुछ अशांति सी महसूस होगी। भाइयों के साथ संबंधों में मजबूती बनाकर रखें। आय के साथ साथ खर्चों के भी अधिकता परेशान करेगी। बात करते हैं लव लाइफ की। अगर जीवन में कोई परेशानी है तो अब उसका सामना पूरे दिल से करें। रिश्ते को मजबूत करने के लिए प्यार के दो बोल और एक मुस्कुराहट ही काफ़ी होती है। बस जो भी करे दिल से करें। परिवार के बच्चों के लिए यह समय संकट से भरा है। दुनिया चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, आपके उत्साह को कम नहीं कर सकती। लव लाइफ में मिठास भरने के लिए अपनी प्रेम के साथ साथ जुनून की आग को ठंडी ना होने दें। छोटी छोटी शरारतें प्यार को भी गहरा बनाती है। भविष्य में नए रिश्तों के बनने का भी अनुमान है। बात करते हैं करियर की। जो लोग आज नए व्यापार या जोड़ तोड़ मरम्मत आदि से संबंधित असाइनमेंट के बारे में सोच रहे हैं, वे अपने सपनों की दिशा में आत्मविश्वास से आगे बढ़ें, क्योंकि लक आपके साथ है। जीवन में शांति या बेहतर संभावनाओं के लिए अभी आप भगवान का सहारा लेंगे। इस शुभ दिन जुए या सट्टेबाजी से दूर रहें। अगर आप अपने सपनों का पीछा नहीं करते तो इन सपनों का कोई महत्व नहीं है। आज आपके जीवन की उदासीनता उत्साह में बदलने वाली है। आपके प्रयास आपको इस परिवर्तन की भावना से बाहर निकलने का एकमात्र तरीका है। जीवन में हर एक मुश्किल कोई ना कोई संदेश या फायदा लेकर आती है। बात करते हैं सेहत की। मौसमी बीमारी जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम हावी हो सकती है। अपना ध्यान रखें तथा आयुर्वेदिक इलाज सबसे उत्तम है। आज का उपाय, आज आप शनि भगवान जी के समक्ष दीपक जलाएं, शुभ रहेगा।
जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।